साथियों नमस्कार, हमारे YouTube channel Student Care Plus पर आपका हार्दिक स्वागत है। साथियों, आज एक विशेष वीडियो के साथ हम आपके सामने उपस्थित हुए हैं। आज इस वीडियो में जो SNA अकाउंट है, अर्थात योजना संचालन जो पोर्टल है, उसकी विस्तृत जानकारी हम इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। किन किन बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे यहाँ, इसकी एक संक्षिप्त रूपरेखा हमने यहाँ तैयार की है, जिसका पहला बिंदु है कि पे मैनेजर पर विद्यालय SNA maping कैसे करें, अर्थात पे मैनेजर पर जो अपना SNA अकाउंट है उसकी मैपिंग कैसे करें। दूसरा जो बिंदु है, पे मैनेजर पर स्कूल मैपिंग हुई है, अर्थात SNA अकाउंट की मैपिंग हुई है या नहीं हुई है sanchalan portal पर, यह चेक कैसे करें, sanchalan portal पर यह कैसे चेक करें। तीसरा जो बिंदु है, sanchalan portal पर जारी लिमिट व राशि कैसे चेक करें। चौथा जो बिंदु है, पीएस यूपीएस स्कूलों की मैपिंग कैसे होगी sanchalan portal पर। पांचवा जो बिंदु है, वेंडर बिल बनाते समय किन किन बातों की विशेष सावधानी रखनी है, विशेष सावधानी क्या क्या रखनी है, इसके बारे में विस्तार से हम चर्चा करेंगे। योजना संचालन पोर्टल अर्थात जो SNA है, जो योजना संचालन पोर्टल है, उसके ऊपर बिल कैसे प्रोसेस किया जाएगा, इसकी विस्तृत रूप से इसी वीडियो में चर्चा करेंगे। इसके साथ ही M I S, R P, आल, सिडेक्स ये क्या हैं, ये छोटे-छोटे कुछ शब्द हैं, इनके बारे में भी विस्तार से चर्चा करेंगे। अगला बिंदु है S N a portal पर कुल खर्चे व वेंडर रिपोर्ट डिटेल की जानकारी कैसे करें। इन सभी बिंदुओं पर अपन विस्तार से चर्चा करने वाले हैं इसी एक वीडियो में, तो बने रहिए हमारे साथ। यहाँ सबसे पहले अपन बात करें कि पे मैनेजर पर विद्यालय मैपिंग कैसे करें, अर्थात पे मैनेजर पर जो SNA अकाउंट है उसकी मैपिंग कैसे करें, इसके बारे में अपन देखते हैं पे मैनेजर पर। तो इसके लिए सबसे पहले आपको गूगल पर जाकर आपके डीडीओ के यूजर आईडी और पासवर्ड लगाकर पे मैनेजर पर लॉगिन होना है और पे मैनेजर पर लॉगिन होने के बाद में SNA अकाउंट की मैपिंग के लिए अर्थात एजेंसी कोड की मैपिंग के लिए आपको निम्न प्रक्रिया अपनानी है। सबसे पहले जाना है ऑथोराइजेशन में, और ऑथोराइजेशन में सबसे लास्ट में आपको ऑप्शन मिलता है लगभग एजेंसी कोड मैपिंग का। यहाँ एजेंसी कोड मैपिंग में आपको सबसे पहले सेलेक्ट SNA करना है। इस सेलेक्ट SNA में आपको विशेष ध्यान रखना है, यहाँ आपको Rajasthan council of elementary education 523 वाला जो ऑप्शन है वह आपको यहाँ सेलेक्ट करना है। इसके बाद में आपको यहाँ स्टेट राजस्थान सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आपका जो डिस्ट्रिक्ट है वह यहाँ आपको सेलेक्ट करना है।
उसके बाद में आपका जो ब्लॉक है वह यहाँ ब्लॉक आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपका जो एजेंसी कोड है, अर्थात एजेंसी कोड आपके सीबीओ के द्वारा आपको जो प्राप्त हुआ है वह एजेंसी कोड यहाँ आपको लिखना है। उसके बाद में अकाउंट नंबर, आपका SNA अकाउंट नंबर, अर्थात आपका जो जीरो बैलेंस का जो खाता खुला था वह जीरो बैलेंस वाला जो खाता है वह यहाँ आपको लिखना है, खाता नंबर यहाँ आपको लिखना है और कौन सी ब्रांच में खुलाया था उस ब्रांच के आईएफएससी कोड यहाँ आपको लिखना है और उसके बाद में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आपकी जो एजेंसी कोड मैपिंग की जो प्रक्रिया है, पे मैनेजर पर SNA अकाउंट मैपिंग की जो प्रक्रिया है वह समाप्त हो जाती है। अब बात करें साथियों दूसरे क्वेश्चन की ओर, पे मैनेजर पर स्कूल मैपिंग हुई या नहीं संचालन पोर्टल पर कैसे चेक करें। संचालन पोर्टल पर यह कैसे चेक करें कि अपने SNA अकाउंट का वेरिफिकेशन पे मैनेजर पर हो गया है, पे, पे मैनेजर पर मैपिंग हो गई है या नहीं हुई है, इस बात की अपन जानकारी कैसे हासिल करें। तो साथियों इसके लिए आपको ये कार्य करना है, हाँ अपने को संचालन पोर्टल राजस्थान यह लिखना है, ऊपर ही ऊपर ऑप्शन आएगा योजना संचालन, योजना संचालन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ आपको राइट साइड में ऊपर लॉगिन का बॉक्स दिया हुआ है, यहाँ आप लॉगिन करेंगे। ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। यहाँ आपको यूज़र नेम में आपकी जो यूज़र आईडी है वह आपको लिखनी है। जैसे मेरे केस में आर जे एस के है, अगर आप अजमेर में हैं आर जे ए जे है। उसके बाद में जो भी आपकी यूज़र आईडी आपको सी बी ओ कार्यालय से प्राप्त हुई है वह यूज़र आईडी यहाँ आप लिखेंगे। पासवर्ड में डिफ़ॉल्ट पासवर्ड सीकर के केस में आर जे एस के होगा, जैसे आप अजमेर से हैं तो आर जे ए जे होगा, एट द रेट एक दो तीन होगा, ये डिफ़ॉल्ट पासवर्ड है। यहाँ मेरे केस में मैं पासवर्ड लगाऊंगा आर जे एस के, आर इसमें कैपिटल है, एट द रेट है, उसके बाद में एक दो तीन है। बात रहे आगे अपन करते हैं कैप्चा। यहाँ आपको कैप्चा इंटर करना है। कैप्चा इंटर करने के बाद में आपको आई ए, आई ए वाले पर सेलेक्ट करना है और उसके बाद में लॉगिन करना है। जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा, जहां आपके डीडीओ के मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजने के लिए कहा जाएगा। यहां से आप सेंड ओटीपी करें। साथियों जैसे ही आप लॉगिन होते हैं, अगर आपके डीडीओ के पास ओटीपी चला जाता है तो आप निश्चिंत हो जाइए कि आपका एजेंसी कोड मैपिंग का कार्य अर्थात पे मैनेजर पर SNA अकाउंट का जो मैपिंग का कार्य है वह कंप्लीट हो गया है, अर्थात आपका SNA अकाउंट है वह पे मैनेजर पर मैपिंग हो गया है। बात करें साथियों तीसरे बिंदु की कि संचालन पोर्टल पर जारी लिमिट व राशि कैसे चेक करें।
संचालन पोर्टल पर आपको कितनी राशि प्राप्त हुई है और कितनी लिमिट है, इसकी जानकारी आप कैसे प्राप्त करें। तो चलते हैं संचालन पोर्टल पर। संचालन पोर्टल पर डीडीओ से प्राप्त ओटीपी लेकर के उस ओटीपी को वेरीफाई करना है और ओटीपी को वेरीफाई करते हैं तो आपके सामने ऐसा इंटरफेस, संचालन पोर्टल का ऐसा इंटरफेस ओपन होता है। यहाँ अपने राशि अपनी जो है, अपनी लिमिट है, वह चेक करने के लिए आप यहाँ से एजेंसी इंफॉर्मेशन में यहाँ से आपके विद्यालय का नाम है, यहाँ से सिलेक्ट करके भी आप अपनी राशि देख सकते हैं। अगर आपके पास ऐसा इंटरफेस नहीं आता है और अगर ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होता है तो भी आप, आपको ऑथोराइजेशन में चलना है और ऑथोराइजेशन में आपको एजेंसी इंफॉर्मेशन मिलेगा। यहाँ एजेंसी इंफॉर्मेशन है, उसके बाद में आपको ये आपके विद्यालय का नाम सेलेक्ट करना है। जैसे ही आप नाम सेलेक्ट करते हैं, आपके विद्यालय का एजेंसी कोड, आपके विद्यालय का नाम, आपके जीरो बैलेंस का जो अकाउंट नंबर है और उसकी कौन सी ब्रांच है उसका आईएफएससी कोड और आपकी लिमिट कितनी है, यह लिमिट आपको दिखाई देगी। इस प्रकार से आप सहज प्रक्रिया के माध्यम से यह कार्य कर सकते हैं कि आपको कितनी लिमिट है और कितनी राशि प्राप्त हुई है। बात करें साथियों पीएस और यूपीएस स्कूल के मैपिंग की। पीएस और यूपीएस स्कूलों की मैपिंग SNA portal है, जो single nodal account है, यो, योजना संचालन पोर्टल है, उसके ऊपर कैसे की जाएगी। तो साथियों हम आपको यहाँ बताना चाहेंगे कि अभी केवल वे विद्यालय जिनकी पे मैनेजर आईडी है वही मैप हो रहे हैं, अर्थात जिन विद्यालयों की पे मैनेजर आईडी है, अर्थात माध्यमिक विद्यालय और उच्च माध्यमिक विद्यालय, उन्हीं विद्यालयों की सीबीओ ऑफिस से मैपिंग हो रही है। अभी पीएस और यूपीएस स्कूलों के मैपिंग का कार्य प्रारंभ नहीं हुआ है। अब बात करें साथियों अपन अगले क्वेश्चन की, वेंडर बिल बनाते समय विशेष सावधानी क्या है। संचालन पोर्टल पर वेंडर बिल बनाते समय बैंक खाता नंबर एवं मोबाइल नंबर सही फीड करें। वेंडर बिल बनाते समय बैंक अकाउंट नंबर और मोबाइल नंबर सही फीड करें, जिसका हम बिल बनाने जा रहे हैं उसका, ये एडिट नहीं होंगे, अतः इस बात का विशेष ध्यान रखें। वेंडर बिल बनाते समय आपको विशेष सावधानी रखनी है कि जिसका बिल हम बनाने जा रहे हैं उसके खाता नंबर और उसके मोबाइल नंबर बिल्कुल सही होने चाहिए, क्योंकि ये नो एडिटेबल हैं, एडिट नहीं हो रहे हैं। आगे बात करें साथियों अगले वाले क्वेश्चन की कि योजना संचालन जो पोर्टल है, SNA है, वहाँ बिल प्रोसेसिंग की क्या प्रक्रिया रहेगी, वहाँ बिल कैसे प्रोसेस होते हैं। साथियों यह एक लंबी प्रोसेस है जहाँ हम बिल एलोकेशन से लेकर लास्ट तक बिल फॉरवर्ड तक हम आपको ये प्रक्रिया बताएंगे। तो इसका एक अलग वीडियो हम आपको बनाकर बताएंगे कि बिल कैसे बनाया जाता है, इसमें बेनिफिशियरी ऐड कैसे किया जाता है, ये सारी प्रक्रिया हम एक अलग से वीडियो में बताएंगे आपको। अब बात करें साथियों अगले टॉपिक की, तो M I S, R P, all, सिडेक्स ये क्या है साथियों? यह ग्रुप नेम है। यह बिल बनाते समय हम आपको बताएंगे कि ग्रुप एलोकेशन कैसे किया जाता है, कैसे ग्रुप बनाया जाता है, कैसे किसी की डिटेल है वह ऐड कैसे की जाती है, यह सारी प्रक्रिया उस बिल बनाते समय हम आपको बताएंगे। ये उसी प्रक्रिया का हिस्सा है। अब बात करें साथियों अगले बिंदु की कि S N A portal पर कुल खर्चे व वेंडर रिपोर्ट डिटेल की जानकारी कैसे चेक करें। इसके लिए अपन चलते हैं योजना संचालन पोर्टल के ऊपर और यहाँ अपने को सबसे पहले जाना है रिपोर्ट में, और रिपोर्ट में एजेंसी रिपोर्ट में, और एजेंसी रिपोर्ट से आपको रिपोर्ट में चलना है। यहाँ आपको रिपोर्ट टाइप है, इस टाइप में से चार में से एक एक ऑप्शन चूज करते हुए आपको पीडीएफ रिपोर्ट डाउनलोड करनी है। सबसे पहले बात करें कंपोनेंट वाइज एक्सपेंडिचर, तो यहाँ आप सिलेक्ट करेंगे कौन सी डेट से कौन सी डेट के मध्य का आपको रिपोर्ट निकालनी है, वह आप सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद में पीडीएफ रिपोर्ट पर क्लिक करेंगे। आपके सामने रिपोर्ट यहाँ जनरेट होकर आ जाएगी, पीडीएफ फाइल में यहाँ जनरेट हो जाएगी। वहाँ से आप SNA portal में कुल खर्चे व वेंडर रिपोर्ट डिटेल की जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथियों आज के लिए ही इतना ही। अगले वीडियो में हम आपको SNA portal पर बिल प्रोसेस कैसे किया जाता है इसका एक लाइव वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे। धन्यवाद।